Good morning students, welcome to Scholars Public School Jaora. So अब तक हम क्लास 11th के लिए Chemistry में चैप्टर नंबर 13 जिसका नाम है Organic Chemistry some basic principle and techniques. So कल हमने इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के बारे में थोड़ा अच्छे से जान लिया था, ऑक्टेन रूल के बारे में जान लिया था, 2 8 18 वाला रोल जो था हमारा वो हमने जान लिया था। साथ ही साथ जो कार्बन में कितने एटम्स होंगे, और ये मैं आपको बताना चाहता हूँ, कल एक चीज़ मैं आपको बताना भूल गया था, सो अभी उसको मैं कंप्लीट कर लेता हूँ और उसके बाद मैं आपको आज जो फर्दर हमारी Organic Chemistry है उसको समझाऊंगा। सो कल के लेक्चर में मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि मान लो ये न्यूक्लियस है, ये इसके अंदर एक न्यूक्लियस है, ये, ये इसका के शेल है, ये इसका एल शेल है और ये इसका एम शेल है, ठीक है। सो देखिए यहाँ ये जो के एल शेल है, ये एल शेल है, अगर के शेल फुलफिल है और जो एल शेल है उसके अंदर मान लीजिए कि अगर मैं बात करूँ कि अगर 7 इलेक्ट्रॉन्स उसके अंदर प्रेजेंट है इसके अंदर, सो जो एक इलेक्ट्रॉन की कमी है ना उसको, सो उसे हम बोलेंगे वैलेंसी, यानी कि वैलेंसी यानी कि किसी इलेक्ट्रॉन की कमी, ठीक है, याद रहेगा। सो ऐसे जैसे कि हम, जैसे मैंने आपको बताया कि यहाँ पर 2 थी यहाँ पर और यहाँ पर 7 थी, सो यहाँ पर कितने इलेक्ट्रॉन की कमी है, एक इलेक्ट्रॉन कमी है। सो फ्लोरीन की वैलेंसी कितनी होगी, 1 होगी, ठीक है। इसी तरीके से अगर मैं ऑक्सीजन की बात करूँ तो यहाँ पर 6 हो जाएगा, ये इस जगह पर 6 हो जाएगा। तो ऐसी कंडीशन में ऑक्सीजन की वैलेंसी कितनी हो जाएगी, 2, है ना। ये बात अच्छे से समझ में आनी चाहिए आपको, ठीक है। सो आगे बढ़ते हैं इसके अंदर हम। सो एक बार इसको अनडन करते हैं। अब कल तक हमने कैटिनेशन के बारे में अच्छे से पढ़ लिया था कि कैटिनेशन क्यों था, क्योंकि जो हमारा कार्बन था वो उसकी यूनिक प्रॉपर्टी क्या है कि वो कोवेलेंट बॉन्ड बना लेता है। और कोवेलेंट बॉन्ड मैंने आपको बताया था कि शेयरिंग कर लेते हैं एक दूसरे से, कार्बन कार्बन के एटम एक दूसरे से शेयरिंग कर लेते हैं। अब ये जो कार्बन है ये हमें कहाँ मिलता है, ठीक है। सो इस पूरी अर्थ पर जहाँ हम देखेंगे वहाँ कार्बन मिलना ही मिलना है। कार्बन और हाइड्रोजन आर द मोस्ट, अगर हम माने तो सबसे ज़्यादा यही मिलता है। फॉर एग्जांपल आपकी जो बॉडी बनी हुई है वो प्रोटीन से बनी हुई है, सो प्रोटीन्स भी एक कार्बन के कॉम्प्लेक्सेस है। जो आप ग्लूकोज यूज़ करते हैं वो भी एक क्या है, कार्बन के कॉम्प्लेक्सेस है। साथ ही साथ आप जो हमारे बात करते हैं हम जो फ्यूल है आपका, पेट्रोल हो गया, डीजल हो गया, सीएनजी हो गई, एलपीजी हो गई, ये सारे क्या है, ये भी एक कार्बन के ही फॉर्म है। इसी तरीके से डायमंड वो भी एक कार्बन का फॉर्म है, आपका ग्रेफाइट वो भी एक कार्बन का फॉर्म है, है ना। इसके अलावा हम बात करते हैं और भी चीज़ें जो डाइज हम यूज़ करते हैं, और जो हम बहुत सारी चीज़ें मान लीजिए डायमंड हमारा हो गया था, इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है जो कार्बन से मिलके बनी हुई होती है। हमारे जो फ़ोन की चिप्स होती है, जो आईसी जिसे आप बोलते हैं, वो भी कार्बन की बनी होती है, कार्बन मिक्स होता है उनमें, ठीक। इसके अलावा कोयला हो गया आपका, वो भी एक कार्बन का फॉर्म है, ठीक है। और इसके अलावा हम बात करते हैं तो जो फ्यूल्स हमारी बात होगी, तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है कि ये सारे क्या हैं, एक कार्बन के फॉर्म है। अब इन्हीं कार्बन के फॉर्म्स को हम क्या, इनकी स्टडी को करने को क्या बोलते हैं, Organic Chemistry, ठीक है। सो इसको इस तरीके से हम समझे कि जिस भी हमारे एलिमेंट्स में या जिस भी सब्सटेंसेस में कार्बन और हाइड्रोजन के बॉन्ड्स हमें मिलते हैं वो क्या कहलाएगी, Organic Chemistry. तो यहाँ देखिए, देखिए हम यहाँ से पढ़ना चालू करते हैं। इट फॉर्म्स कोवेलेंट बॉन्ड, यहाँ तक लग, पता लग गया था हमें, covalent bond with atoms and other elements like hydrogen, oxygen, nitrogen, sulphur, phosphorus and halogens. Resulting compounds are studied under the separate branch of chemistry called organic chemistry. तो कार्बन और कार्बन के रिलेवेंट एलिमेंट्स जो कि उसको कार्बन के साथ जोड़ते हैं, हम उन्हें किस फॉर्म उसमें पढ़ेंगे, Organic Chemistry में, ठीक है। तो देखिए Chemistry भी दो टाइप की होती है। Chemistry अगर हम मेनली तो दो टाइप की होती है, अगर हम इसको और भी ज़्यादा डिफ्रेंशिएट करते हैं तो एक हो जाती है आपकी फिजिकल Chemistry, एक हो जाती है Organic Chemistry, एक हो जाती है इनऑर्गेनिक Chemistry. सो जो बुक वन है आपकी वो फिजिकल Chemistry साथ साथ और इनऑर्गेनिक Chemistry का पार्ट है, साथ साथ जो, जो ट्वेल्थ चैप्टर है ये जो है ये Organic Chemistry का टाइप है, ठीक है। आगे बढ़ते एक जनरल Introduction लेकर आते हैं हम इस पूरे चैप्टर का। सो देखिए, organic compounds are vital for sustaining life on earth, include complex molecules like genetic information bearing deoxyribonucleic acid, जिसे आप डीएनए के तरीके से नाम जानते हैं। सो देखिए यहाँ पर ये बात, यहाँ पर हमें ये समझ में आनी चाहिए कि ये जो डीएनए है ये किस चीज़ का बना हुआ है। सो सिंपल ये कार्बन के मॉलिक्यूल्स का या कॉम्प्लेक्सेस का बना हुआ है, है ना। जो लाइफ है हमारी अर्थ पे, वो भी मैंने आपको बताया कि पूरी बॉडी ऑलमोस्ट कार्बन की बनी हुई है। सो इसी कंडीशन में वो क्या हो सकती है, हमारी स्ट्रक्चर जो है लाइफ का वो कार्बन से रिलेटेड है, ठीक है। Proteins that constitute essential compound in our blood, muscles and skin, ठीक है। Organic compounds appear in materials like clothing, fuels, polymers, dyes, medicine. Medicines में भी कार्बन बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। There are some important area और application are Application of this compound, ठीक है। तो हमने समझा इसको कि कहाँ हमें जो हमारा ये कार्बन है या Organic Chemistry कहाँ यूज़ हो रही है। मेनली तो ये फ्यूल और मेडिकल में बहुत ज़्यादा यूज़ होती है, ठीक है। अब आगे जा, जाके देखते हैं कि science of organic chemistry is about 200 years old. अब इसकी पूरी कहानी मैं आपको पूरी अच्छे से बताता हूँ, इतना पढ़ने की हमें ज़रूरत नहीं है। तो हुआ क्या था कि एक साइंटिस्ट थे 1780 में, आ, जिनका नाम यहाँ पर नाम दे रखा है, आ, ब्रेजिलियस, ठीक है। ब्रेजिलियस ने क्या बोला था कि जो ऑर्गेनिक कंपाउंड है ये हमें सिर्फ अर्थ पे ही मिलेंगे, इन्हें हम लैब में बना नहीं सकते। इनका ऐसा कहना था कि जो ऑर्गेनिक कंपाउंड जो भी बनेगा उसके अंदर एक फोर्स की नीड होगी जो कि नेचुरली होती है। वो उन्होंने बोला था कि ऐसा आप इसको सिंथेसाइज करके नहीं बना सकते। सिंथेसिस मतलब कि आप उसे अपने हाथ से नहीं बना सकते। तो ऐसी कंडीशन में Organic Chemistry को इस तरीके से मानने लग गया था कि इसकी जो ब्रांच है इसको ज़्यादा स्टडी नहीं कर पाए थे। क्यों? क्योंकि लेबोरेटरी में उसको हम बनाना पॉसिबल नहीं था। बट कुछ टाइम बाद एक बड़े साइंटिस्ट हुए, उन्होंने क्या बताया, जो एफ वुल्मर, देखिए 1828 में एक साइंटिस्ट ने, एफ वुल्मर ने क्या करा, ऑर्गेनिक कंपाउंड को लैब में बना दिया। सो ये जो पोस्टुलेट जो हमारे ब्रेजिलियस ने दिया था कि जो ये लेबोरेटरी में नहीं बनाया जा सकता, बट जो हमारे एफ वुलर हैं उन्होंने इसको बता दिया कि नहीं आप बना सकते हो। तो उन्होंने क्या किया था कि अमोनियम साइनाइड, जो कि देखिए N H four C N O, ammonium cyanide को सिंथेसाइज करके उन्होंने क्या बना दिया था, यूरिया बना दिया था। तो अगर आपसे कभी कोई क्वेश्चन पूछे कि सबसे पहले लैब में बनने वाला ऑर्गेनिक कंपाउंड कौन सा था, तो आप क्या आंसर देंगे, यूरिया। अब एक मेरा क्वेश्चन आप लोगों से कि आपको यूरिया का यूजेस बताने, तो यूरिया कहाँ यूज़ होता है? हम हमारे जो फार्मिंग में है, एग्रीकल्चर फील्ड में हम उसे यूरिया को यूज़ करते हैं। यूरिया को यूज़ इसलिए करते हैं क्योंकि हमारी जो प्रोडक्शन है वो अच्छी हो जाए, साथ-साथ जो ग्रोथ है हमारे प्लांट्स की वो स्पीडी हो जाए, ठीक है। यूरिया पूरी एक नाइट्रोजन फिक्सेशन की प्रोसेस है जो आपने शायद जानते होंगे, उसको एकदम स्पीडी कैटलिस्ट के रूप में यूज़ होता है, ठीक है। वो फर्दर बातें करेंगे आगे, एंड ठीक। सो ये जो सिंथेसिस था, जो आगे जाकर फिर किसने, कोल्बे ने एसिटिक एसिड बना दिया, मीथेन किसने बना दिया, ब्रेथॉट ने 1856 में। तो ये इन्होंने ये बता दिया कि organic compound could synthesize from organic source in लेबोरेटरी, ठीक है। इतनी बात अच्छे से समझ में आई आप लोगों को। So the development of electronic chemistry, covalent bonding using organic chemistry model shape. अब जो आज के टाइम पे हम क्या कर रहे हैं, इन सभी चीज़ों का डेवलपमेंट कर रहे हैं अपने लैब्स में, ठीक है। सो इसके बाद हम टेट्रावेलेंसी जो हम कल के लेक्चर में जानेंगे, जो कि हमारे लिए बड़ा इंटरेस्टिंग होने वाला है। So thank you so much, God bless you all.